Pakhi को जैसे ही पता चलेगा विनायक का सच, विनायक को लेकर हो जाएगी तुरंत फरार। जी हां दोस्तों, सीरियल Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein की लेटेस्ट अपडेट सामने आ गई है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि पाखी जो है वो विनायक का सच जान जाएगी और सच जानने के बाद सई के डर से कि सई उसके बच्चे को छीन न ले, इसलिए पाखी विनायक को लेकर भाग जाएगी। लेकिन पाखी कहां जाएगी और कैसे विराट को ये सब पता चलेगा और इसके बाद विराट और सई क्या करेंगे, तो चलिए बताते हैं। दोस्तों, सीरियल के आने वाले ट्रैक में आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से सई के सामने तो सारा सच आ ही जाएगा, लेकिन आप तभी ये भी देखेंगे किस तरह से अश्विनी जो है भागते भागते विराट के पास आ रही है और वो विराट से कहती हुई नजर आ रही है कि विराट पाखी भाग गई है, यानी कि पाखी विनायक को लेकर कहीं फरार हो गई है। पाखी और विनायक का कुछ अता पता नहीं चल पा रहा है, जिस बात से तो विराट भी हैरान हो गया है और विराट के पैरों तले जमीन खिसक गई है, क्योंकि विराट ये बात अच्छे से जानता था कि पाखी कभी विनायक को नहीं देगी, फिर भी उसने सही से सारी की सारी सच्चाई जो थी वो छुपाई। इसके बाद एक तरफ सई ने विराट को वार्निंग दे दी है कि वो बहत्तर घंटे में अगर सबको सच नहीं बताएगा तो वो उसको छोड़ेगी नहीं, यानी कि सई जो है विराट को कोर्ट तक घसीट कर भी ले जा सकती है। लेकिन इसके बावजूद भी आप देख रहे हैं किस तरह से विराट जो है बहुत बड़ा प्लान बना रहा है। विराट ने कुछ भी सई को नहीं बताया, लेकिन आप देखेंगे सई को सब कुछ पता चल जाएगा और सई विराट को वार्निंग भी देगी। लेकिन यहाँ पर पाखी को किसने बताया, तो आपको बता दें ये तो पहले से ही सबको लगता था कि पाखी को कहीं ना कहीं पता था कि ये विनायक कोई और नहीं बल्कि उसका वही बच्चा है जिसे उसने जन्म दिया था विराट और सई के लिए। लेकिन आपको ये बात भी अच्छे से पता है कि सई को वो बच्चा कभी नहीं देना चाहती थी। और जब अब विनायक की वजह से ही विराट और पाखी एक साथ रहते हैं, विराट पाखी एक साथ करीब आ पाते हैं, इन सबको जानते हुए पाखी तो विनायक को कभी नहीं देगी, क्योंकि पाखी को अब ये भी पता चल चुका है कि वो कभी मां नहीं बन सकती, तो पाखी कोई तगड़ा प्लान बनाएगी और विनायक को लेकर भाग जाएगी। लेकिन इसके बाद सई क्या करेगी, क्योंकि सई को भी आप जानते हैं सई विनायक को पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। सई ने तो विराट के खिलाफ इतना बड़ा षड्यंत्र भी रचा था। आपने देखा कि किस तरह से मंदिर में सई जो है विराट से सच उगलवाने के लिए अपने ही जिंदा बेटे की पुण्यतिथि की पूजा का ड्रामा कर रही थी, ताकि विराट किसी तरह से उसके आगे सारा का सारा सच जो है वो उगलवा दे। और ऐसा आपने देखा भी, जगताप के साथ मिलकर सई जो है विराट का सारा सच जान गई कि विनायक जिंदा है और ये बात विराट ने मुझसे छुपाई है। अब वहीं दूसरी तरफ जहां अश्विनी बार बार चिल्ला रही है कि भाई पाखी भाग गई है, अब पाखी कहां भागी है और कैसे सई अपने बच्चे तक पहुंचेगी, ये देखना भी बहुत इंटरेस्टिंग हो जाएगा। वेल, आपका क्या कहना है पाखी की चाल को लेकर, कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। टीवी बॉलीवुड से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी लाइक कर दें।